हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज फिर एक नई रेसिपी शेयर करूँगी मैं आप सभी के साथ। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट फ्रेंड्स, आपको अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल Tammos Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और आज मैं शेयर करूँगी Bread Milk Toast. यहाँ पर मैं ली हूँ ब्रेड का एक पैकेट, इसमें से हम चार ब्रेड का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, ये रेसिपी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पे मैं वाइट वाला ब्रेड ली हूँ, सैंडविच वाला। आप यहाँ पर ब्राउन ब्रेड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर मल्टीग्रेन ब्रेड का इस्तेमाल बिल्कुल मत करिएगा। मल्टीग्रेन ब्रेड फ्लिप करते समय बहुत जल्दी टूट जाता है फ्रेंड्स, इसीलिए मैं सजेस्ट कर रही हूँ कि मल्टीग्रेन ब्रेड से मत बनाइएगा। और यहाँ पर ली हूँ मैं अमूल का बटर। आप यहाँ पर बटर की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हनी ली हूँ मैं, डाबर का हनी ली हूँ, आप कोई भी हनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और मिल्क, दूध ली हूँ मैं एक ग्लास। सबसे पहले हम बटर डाल देंगे पैन में और फ्लेम रखेंगे लो। लो फ्लेम पे ही इसे बनाइएगा। अगर आप हाई फ्लेम पे बनाओगे तो कड़वाहट आ जाती है। बटर ज़्यादा जलने की वजह से टोस्ट में कड़वाहट लगती है फ्रेंड्स, इसीलिए आप इसे लो फ्लेम पे ही बनाइएगा। अच्छी तरीके से हम इसे ब्राउन होने तक सेकेंगे। हम इसे एक बार फ्लिप कर लेते हैं और ये साइड से भी पूरा बटर लगा लेंगे और इसे अच्छी तरीके से सेक लेंगे। हम हम तवा सैंडविच बनाते हैं ना फ्रेंड्स, उसी तरीके से इसे भी सेकेंगे गोल्डन ब्राउन। मैं तवा सैंडविच भी आपके साथ शेयर की हूँ। अगर आपने मेरा तवा सैंडविच की रेसिपी नहीं देखे हैं तो मैं ऊपर आई बटन में दे रही हूँ, आप उसे भी देख सकते हैं, उसे भी ट्राई करिएगा। उसका भी टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है फ्रेंड्स। आप तवा सैंडविच को भी ट्राई करिए और आप ये मिल्क ब्रेड टोस्ट जो है इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा ये मिल्क ब्रेड टोस्ट। अब डालेंगे हम इस पर दूध। मैं दूध ग्लास से ही डाल रही हूँ, आप कप से डालिए। दूध डालते समय थोड़ा हाथों को बचा कर डालिएगा, स्टीम बहुत आती है दूध जब पकने लगता है और हाथ जलने के थोड़े चांसेस है। ऐसे थोड़ा थोड़ा कर कर हम ब्रेड के ऊपर दूध डालेंगे और तब तक डालना है दूध जब तक कि हमारा ब्रेड अच्छी तरीके से दूध को एब्जॉर्ब नहीं करता। ब्रेड दूध को सोखना बंद कर देगा, हम दूध डालना बंद कर देंगे फ्रेंड्स और इसे फिर एक बार फ्लिप कर देंगे। फ्रेंड्स, आप अगर Tammos Kitchen देख रहे हैं और अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और Tammos Kitchen को सपोर्ट करिए फ्रेंड्स, मुझे आपके ही सपोर्ट की ज़रूरत है। और मैं अभी ब्रेड को एक बार फ्लिप की हूँ, फिर उस पर डाल रही हूँ दूध। फ्रेंड्स, ये हम बिना शक्कर की रेसिपी बना रहे हैं, इसमें हम शक्कर का इस्तेमाल नहीं किए हैं, हम इसमें हनी का इस्तेमाल किए हैं। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा।
और इसी के साथ अब हम दूध डालना बंद कर देंगे। हमारे ब्रेड ने दूध एब्जॉर्ब करना बंद कर दिया है। इसे मैं फिर एक बार फ्लिप कर दूँगी। इसे थोड़ा सेंटर में लेकर थोड़ा पका लेती हूँ और फिर इसे मैं फ्लिप कर दूँगी। अब आप देख सकते हैं हमारा ब्रेड ज़्यादा दूध नहीं सोख रहा है। हमारा ब्रेड बहुत ही सॉफ्ट हो गया है फ्रेंड्स। इसे थोड़ा आहिस्ते से फ्लिप करिएगा। और ये मैं फ्लिप कर दी हूँ। अब हम फ्लेम को कर देंगे बंद और निकाल लेंगे हमारा मिल्क ब्रेड टोस्ट। अब इस पर हम डाल देंगे हनी। फ्रेंड्स, आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट भी ज़रूर करिए। मुझे कमेंट पढ़ना आपके सच में बहुत अच्छा लगता है फ्रेंड्स, कमेंट करिएगा। इस पर अब हम डाल देंगे हनी और ये रेडी हो गया है खाने के लिए। फ्रेंड्स, आप इसका लुक देखकर ही समझ जाओगे, ये खाने में भी बहुत टेस्टफुल है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। इंशाल्लाह कल फिर मैं मिलूँगी एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखिए, सेफ़ रहिए। अल्लाह हाफिज़। अपनी दुआओं में याद रखिएगा।